हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यार किसी की प्राइवेट प्रापटी लगती है हाँ यह देखो यह किसी दुग्गर चोला के महरानी की जगा है जाराइट कुछ नहीं यार यह बोर्ड तो ऐसे दिखावे के लिए हाँ यह प्रोपेटी तो सालों से ऐसी पड़ी है किसी को पता भी नहीं चलेगा हम यह आई भी थे चलो कर दो कर दो झालों से खालों से कर दो कर दो कर दो वाउ, नाइस प्रेस्या वाउ, नाइस प्रेस्या वाउ, नाइस प्रेस्या वाउ, यह जीए के पास ना, बहुत ही खुब सुरण जगा है हम भई रुकेंग जार मिटेश, हमारी शादी आने बाली है इसका मतलब मेरे पास सिर्फ एक ही महिना है मेरी अजाती का तुम्हे शादी को लेके कोई डाउट तो नहीं है ना माई बेबी, मुझे तो कोई डाउट नहीं है हा, तुम अपना सोच लो ठीक है ठीक है तुम इसने भी बुरे नहीं है प्रुया, तुमने कुछ आवाद सुनी बितेश, वहाँ पे कुछ है हाँ अरे देखते है ना केफुल हाँ भागु वखुल ज्वो Kolom मुव पिपष भागु मुवो पिए भी थो भी रमिपष Celebrity पिए मुवो भागु profitable अर्ण सर इस अजीम चीज पर इसे क्या खास बाता है? सर, ऐसी चीज तुम इने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखिये ऐसा लगता है कि कोई दूसरे गरह से आये है दूसरे गरह से? मतलब सर, अब हमें क्रिमिनल को पकड़ने के लिए दूसरे गरह पे जाना पड़ेगा पहले तुम्हें बेज दूंदा मैं पच्चों जेसे बाते मत कर अफ्रेडी एक बात पक्की है कि अगर पर्टोरी इसे पाने के लिए कुछ भी करना चाहता है तो इसका एक ही मतलब है कि ये बहुत किमती चीज है बहुत किमती चीज समझे नीबरतामबा वो मेरा था CID वाले उसे उठाके ले गए मरेंगे सब किसम उन्हें पता नहीं वो काहार टाल रहे कानून तो आंदा है मैंता है CID बेंदी होगी बस नीबरतामबा और अभी CID के पास है इसका मतलब क्या हमारा प्लैन चोपट हो गया जहां CID की सोच खत्म होती है तो वहां मेरी सोच शुरू होती है यह सब तेरे बाप की वज़े से हुआ है यह सब तेरे बाप की वज़े से हुआ है और अब तू तू ही उसे वापस लेकर आएगी यह लाइगी ना यह लाइगी यह लाइगी वह मेरे साथ ही था लेकिन जैसे मैंने मुड़के देखा वह खाया वह चुका था तुम्हारा मतलब है वह अजकर? वह अजकर मेरे मितेश को का गया रूमत्री यह थी यहकीन है मितेश मेही जलामत होगा हमें मितेश को दुनना होगा चलो वह वाज ले वह वह इसके तुट में कुछ है वह वह अजकर को दुनने का दुनने हम नितेश को भी बचा सकते हैं हमें उसे अजकर के पेट से भाहर निकालना होगा तो अन्हों तुम लोग और यहां हमारी प्रॉपर्टी में क्या कर रहे हैं तुमारी प्रॉपर्टी हम महारानी तिलोत्तमा है तुगर्चोला की महारानी और यह हमारी प्रॉपर्टी है जिसमें तुम लोग खुसाएं हम हम मौपी चाते हैं फिर लेकिन हम सब मुटीबत में है एक अजकर ने हमारे दोस्त को निकालना है डॉक्तर शर्मा को इंफरम कर अजकर मिल गया है और जल्द से जल्द यहां आने के लिए एक अजकर आपकी प्रॉपर्टी में क्या कर रहा है वो हमारा पाल्तु अजकर है जहां रखा था उसे वहां से निकल गए वो जो कुछ भी हो फिलाल हमें हमारे दोस्त को बचाना है और वो कैसे करोगे तो अजकर को मार कर वो सकता है मितेश जिंदा हो उसे अजकर के पेट से बाहर निकालना होगा देखिए आप लोगों के साथ जो भी कुछ हुआ हमें उस बात का दुख है लेकिन हम अपने अजकर को नहीं मार सकते नहीं मार सकते लेकिन तू नहीं मार सकते तुप रहो, यह सब तुम्हारी गलती है, अगर तुम लोग गैर कानुन करीके से हमारी प्रॉपर्टी में नहीं घुसाते हैं, तो यह सब होता ही नहीं मैं जा रहा हूँ अपने दोस को बचाने का और ऐसा करने से तुम मेंसे तोई मुझे नहीं रोप सकता तुम्हें गोली मार नहीं मार दो, मैं जा रहा हूँ अपने दोस को बचाने का कर तुम्हें जा रहा हू dew ग्रॉपर्टी अवर्टीघ कर एी रहा हूँ अपना कर दोसी अधने में ग गज सकतावपित कर तुम्हें कल दोस सलनNoवा किस्तोपने से कानय को काद ुम्हें जांज छे کا मैं पतू ए इत यह क्या चीज़ है जरू यह तो किसी नक्षी जैसे दिख रहे हैं जरू यह तो किसी नक्षी जैसे दिख रहे हैं हम्हाँ यह नक्षा है जय्वन्ती यह नक्षा अँप है जहां यह नक्षा हमाल भांपर है यह तड़ तरफ रहा है सर लिख पहले को पहले एक नक्षा मिला था Tibet उस्तरी को नक्षे किसाथ खोई लेना देना ह। पर लेकिन यह केसे पता चलेगा? कि यह नक्षा के चा के का है? पहले तो हम यह पता लगाना है पुर्वे कि गटोरी डम्ता इस नक्षे के पिछे क्यों पढ़ा है? सर! सर यह पार्सल न्यूज चानल की तरफ से आसे मगर सेंडर ने नाम ने लिखा है सर, पता नहीं किस ने वेजा CID only बागो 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 क्यो बागो? पुछी पी ने कहा था यहां पिछली पार केक लेका है पंकषण लाइ सर यह मेरा आचे ले लो रो इदर सर प्लीज प्लीज़ प्लीज़ क्या लगता है? हलका है सर, बाम तो ने लगता है ठीक है खुलो इसे उदर संबल के माई कॉड कटा हुआ अकान कटोरी कटोरी विंद्रेक विंद्रेक को चला कर देखते हैं सर हाँ कर देख रहे हैं इसे है यह जानते हो ना जानते हो ना असके इसे अहलत क्यूं क्योंके मेरा कुछ समान तुम्हारे पास है मेरा नी प्रतामभा अब मैं क्या करूँ करूँन है यहाँ कर दो कर दो अभी निशना चुकती है जब कोटोवी चाहता हूं बारा गंटे में किला रोड सामान के साथ क्या हुआ कहां आजकर डॉक्टर प्लीज परेशान बतो ये मैं तेखता हूं कि अजकर अजकर मर चुका है अजकर मर चुका है अजकर मितेश का क्या हुआ शायद वह भी मर चुका है अजकर मर चुका है लेकिन रानी साही बाप उसे निकालने के लिए हमें अजकर का पेट काटना पड़ेगा जो कर ला है कीजी पैसे भी वह अजकर मर चुका है अजकर मर चुका है अजकर राइमा को बचाना है तो हमें काटोरी की सारी बाते मांदनी पड़ेगी सर्थ बाप एक्सपर्ट अपनी बाप को दीखा है क्या अपनी बाप को कैसा बाप है बाप सर्थ मैं कुछ दिखाना जाता हूँ एक बाप के फटने से यह जाल है अगर सारे बाप फट जाएंगे तो क्या हाल होगा सर्थ पुरा शेहर बरबाद हो जाएंगे हम ऐसा नहीं होनी देंगे पता लगा लेंगे इस शेहर भी कहा कहां पर बाप लगाय गए गए और उनका रिमोट भी ठुड़ना होगा, सर्फ सर्फ हाँ सर वो मजदूर बंदिनी कुकरू उसका पता चल गया है सर वो शहर के बार किसी बड़ी सी कोठी में रहती है बंदिनी कुकरू अब ये बंदिनी कुकरू ही बताएगी इस बॉम के बारे में दिन दो भे हाँ क्या रखो म४्रिष्樣 Philiya, Primiya इससा क्या हो रहा है, Mithesh और तु रोकि रहीए तु तु कुदू अहां Philiya, मैं ठीकू ऑउ, देखो on Mithesh Philiya feel. जिम्जिन्दा हो तो फिर यह कौन है इस आदमी के सिर पर गोली लगिया है गोली लेकिन यह है कौन और हमारी प्रापटी में कैसे गुसाया बतलब यह मामला अजिगर के निगलने का नहीं है यह मर्डर केस है हमें फॉरं सी आइडी को बिलाना पड़ेगा सब्सक्राइड रर्यूजिए बड़ेगा सब्सक्राइड विए रड़ेगा अँभर यह विए तुम लगों का अज़कर पता भीए कितना कॉस्लियस बैक्स है वो उस्लियस एक लाक्स का है सरेंटीनोस कंपनी का सब्सक्राइड लेकी नाव शुना होगा इसका सोरी मेडम गलती होगी गॉर्ज नाव यू ब्लड़ीज फूल्स निजबंदी निक कुकुरू एक्चुली इस दे बैंडीज वोज यूस? हम लग CID से है है कुछ बात करनी आपसे सु करो ना बठ हरी आपसा मेरी एपॉइंटमेंट्स है डूटी स्पार्लर में इंपॉर्टेंस मीटिंग में जाना है मुझे हो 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 अचा अचा बात है कुकुडू मैडम की आप कही पर काम करते थी ना पहले किसी बिल्डिंग में मजदूरी का काम इते उठाना पत्थर उठाना है ना तो उसी बिल्डिंग में हमें एक बॉम मिला है बॉम कुछ बता सथे हैं उसके बारे में साइब वो बहुत पुरानी बात है मेरे को नहीं बता उसके बारे में मेरे को क्यो बूच रहा उसके बारे में मेरे को क्यो बूच रहा उसके बारे में और फिर वाराग निकालते हैं इनकी सब लोगों के साहदे ब्यूरो लेकि उखलते हैं नहीं, नहीं,– कटालeduc मैंने उस दिन उस बिल्दिंग के बिल्डर को भी बताई थी ये बात तो उसने कहा कि बंद रखो अपना मूख, फिर क्या, उसके बदले में मैंने तो कह दिया उससे, मेरे से मैरिजेस कर ले, वरना मैं सबको बता देगी ये बात, फिर उसने मेरी बात मान ली, मेरे को मैरिजेस की उसने, और यहाँ पर लाकर रखा, अच्छा, उन लोगों को तो बैजान सकती हो न, जिन्होंने वो बॉम्ब रखा था, तुमने देखा है उने, साहिब वो एक आदमी था, निलेश नाम था उसका, निलेश, कहा है यह निलेश, वो तो हॉस्पिटल में बढ़ा है सर, ओपरेशन के बाद, शायद अभी भी कोमा में है वो, निलेश शायद कोमा में है, तो चला, चल कर देखते हैं हेलो ओफिसर, हम महाराणी तिलोतमा है, दुगर्चोला एस्टेट की मार्क है, यह हमारी एस्टेट है, और यह बोड़ी अजगर की पेट से निकली है यह को, यह लो कौन है? यह सारा हंगा माईनी की वज़े से हुआ है, यह हमारी एस्टेट में घुसाए थे, और हमारे पाल्तू अजगर को भी मार दिया वो अजगर पाल्तू था? आप जानती है ना, जंगली जानूरों को बिना परमेशन के पालना गार कानूनी है वो बहुत छोटा सा था, जब यहां आया था, फिर यह स्टेट जे से उसका घर बन गया लेकिन इन लोगों ने उसे पीट-पीट के मार दिया आप शायद भूल रहे हैं, उसने इंसान को निगला था और सर, इस आदमी की खून से हम लोगों का कोई लेना देना नहीं है ठीक है, अभी आप लोग जा सकते हैं, लेकिन ज़रूद पड़ी तो दुबारा बोलाएंगे अपने अपने कॉंटेक नंबर और एडरेस दे दो, जी आंकर, सर, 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 इसके माथ है कि पीच पीच गोली मारी, सर, इसके पास कुछ नहीं है, सर, कोई अडेंटिटी नहीं है अजगर जैसे खतरनाक जानवरों को आपने इसे खुला कैसे चोड़ रखा था, इसकी बड़ी स्टेट है, आपकी कहीं से कोई भी गुच सकता है हमने उसके लिए बाड़ा बनवाय था, लेकिन हो उसे तोड़ के निकल गया और एक आदमी को निगल गया, उपर से गोली भी लगी इस आदमी को आपके गार्स तो यहां हर समय रहते हैं, गोली चलने की आवाज किसे ने कैसे नी सुनी एक यहां का मैनेजर, म्रनभी, अगर किसी गार्ने कुछ सुना हो था, तो मुझे जरूर बताता सर, हो सकता हुसे कहीं और गोली मारी गई हो, और लाश खुला के यहां फेक दिया गया हो हमें सिखाने की कोशिश मत करो, और तुम लोग इसनी आसानी से चुटकारा नहीं पा सकते, समझे? एक आदमी को गोली मारी गई है, किसने किया यह सब? ओफिसर, हमारा यकिन कीजिए, हम में से किसी को भी इसके बारे में कुछ नहीं बता इत्मी बड़ी स्टेट हैं, सेकड़ो एक उज में फैली हुई है, हर बात पे नजर रखपाना पॉसिबल नहीं है और हम तो यहां रहते हैं, विदेश में रहते हैं, एक फैमिली फंक्षन के लिए यहां है वो सब तो ठीक है मारा निति लुत्मा जी, लेकिन आपके सभी गार्ड्स के पास गन है और इस आदमी को बंदू की गुली लगी है सर, हम इसे से किसे ने भी ने मारा है वो हम पता लगा लेगा प्रेडी, इन सब गार्ड्स की कन लो और बॉड्डी को परंसी क्लब बेजो देखो तो सही, जो गोली इसे लगी है, वो किस गार्ड की गन से चली है और इस पूरे स्टेट को छान मानना होगा सर, घंटों होगे सर, कब से ढून रहे, कुछ भी नहीं मिला और यह जंगल भी खतमने का नाम नहीं ले रहा है, सर सर, शायद महरानी और उसके लोग साही कह रहे है यहां कुछ हुआ होगा, ऐसा लग तो नहीं रहा है कुछ तो हुआ है, यह देखो, यह अज करके रहेंगने का निशान हाँ सर, मतलब वो लड़का यहां मिला था अजगर से लड़का यहां पे मिला था, तो गोली भी आस पास ही चली होगी सर, यह जूता यह तो किसल लड़की का जूता लगता है लड़की का जूता? सर, मतलब उस लड़के के साथ यहां पर एक लड़की भी थी लड़की का जूता है राट से यह समझ जाता है कि उसका शिकार कहा है एक दम शांत खड़े रहु सर, मतलब उसका है अजगर ने जिस आदमी को निगला था उस आदमी की मौत गोली लगने से लेकिन उसकी गर्दन पर मुझे एक चिप ही लिए चिप? कैसी चिप है? टेकिंग चिप है अरभिजीद तुम जल्द से जल्द फोरण से लाएबा जाओ ओके सर थैंक्यू बेरी मैच चलो रुक जो को नो तुम लोग और या क्या करे हो? एक मिनट अपने अतियार निचे लखो अम लोग सी एडी से हैं अब लोग कोन है? मेरा जीव मिस्टर अबे कुमार के मासी आया हूँ उनके बेटे अमन को किसीने की नाप लिया है हम लोग उसे ढूंटे हुए यहां तक आये हुए है अबाय कुमार वो बहुत बड़े इंडस्टिलिस्ट जी हाँ वो ही और ये बॉड़ी अजगर की पेट से निकली है सर इसके मात है कि पीच पीच को लिमारा ये अमन ने क्या कपड़े पहने थे वीला शट और जीन्स पंकर सर अमन के पिता जी को फॉरण से क्लब लेके आँ है सर सर अबस्टर अबै ये अमन की डाट आईए अबजी अबजी देखिए हम चाहते हैं कि आप इस बॉड़ी को देखकर आइडेंटिफाय करें कि ये आपी का बेटा आमन है अबजी अबजी आईए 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 देखिए अबजी अगर हमें अबजी के खुनी तक पहुंचना आए तो हमें आपके मदद की बहुत ज़रूरत है कि हम बता सकते हैं ये सब कैसे हुआ सर अमन का किटनाप हुआ था और किटनापर्स ने मुझे धंकी दी थी कि अगर मैंने सी आईडिया किसी और को भी ये ख़बर दी तो वो मेरे बेटे को माट डालेंगे तो उन्होंने फिरोती में क्या मांगा सर, उन्हें मेरा प्राइवेट प्लेण चाहिए था प्राइवेट प्लेण, क्यों स्मग्लिं चै़िए वृ उन्हें कोई ओछान्साइनमेंट इस शेहर में लनना था उन्हें पता था अच्छी तरह से कि मेरा इस शेहर में कॉंठेक्से इचिनुद् accidents है बॉडिगाड रखता था ताकि उसे कोई नुक्साम में पहुचा पाए बगर फिर भी किंड़ा पर से उसे मार दिया सिर और उसके बास से आज तक उन लोगों ने मुझसे बात तक नहीं किया देखें अबेजी जहां पर अमन को अजगर ने निगला था कि एक लड़की का जूता मिला क्या कोई लड़की थी अमन के साथ उस वक्त लड़की रिचा अशर रिचा अमन के गर्डफरिंड है और उसदीन रिचा अमन के साथ ही थी • अमन के शरीर पर मेरा मतलब ए उसके partie कर्दन पर हमें एक छोटाची जिप मिली, जिप. सिर उचीप, मैंने अमन के गर्दिन पर लगवाई थी. क्यो? अमन को हमेशा धमकी भरे फोन आते थी. मुझे डर था कि कहीं उसके साथ कोई हाथसा नो हो जाए. इसलिए वो कहां जा रहा है, क्या कर रहा है? इन सब का ट्रैक रखने के लिए मैंने उचीप उसके गर्दें पर लगाई थी, सिर. शौँ. सर अगर अमन और रिच्छा साथ में थे, तो फर ये रिच्छा कहां गायब हो गए? रिच्छा, रिच्छा. जो कुछ भी हुआ है, महारानी दिलोत तमाके, डुगगर चोलाई स्टेक में हुआ है. ये सब क्या है? ये देखकर तो कोई गधा भी बता सकता है, कि यहां कुछ गढ़बढ हुई. ये सब यहां केस है, देख क्या रहे हो, हटाओ इसे. जल्दी. चलो. CID के आने से पहले ये सब जला दो. ये क्या है? ये तो ड्रोन है. हमारी पिच्चास कैप्चर कर रहा है. उड़ा दो इसे. अभीजित. अरे, हरे, मारानी ठिलोत तमाजी. कहां जाने के तैयारी हो रही है? देखियो, ओफिसर. जैसे आप सोच रहे हैं, वैसा नहीं. नहीं? जैसे आप लोग सबूद मिटा रहे थे, उससे पहले हम यहां पौँचे हैं? तो रिचा और अमन को यहां अंदर बांद के रखा गया था, है? कौन अमन? कौन रिचा? हम तो इने जानते तक नहीं हैं. देखिये, हम किसी जंजट में नहीं बसना चाहते थे. इसलिए सारे सबूद मिटा कर यहां से भाग रहे थे. और हम यह सब क्यों करेंगे? हम तो अज सुभा ही मंबाई पहुचे हैं. ठीक है? वहां अंदर लिखा हुआ है, बचाओ, S.A.N. क्यों संज़ जी? अपका गया गयान है? जब अंकर कुछ करो यार, खड़े क्यों हूँ? अज संज़ नहीं किया था. इसके बदले मुझे बहुत सारे पैसे मिलने वाले था. एक आदमी आया था यार पे सर, जिसने का, इस उम्ज़ ने लागा है, किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा. अगर मैनु ससाद दिया, तो वो मुझे पांच लाग रुपए देखा और वो सिफ रिचा और आमन को बंदी माना के रखना चाता था. रिचा काया है? रिचा और आमन भाग और वो आदमी और उसके साथ ये, उन दोने को पकंड़ने के लिए जंगल में उनके पीछे दोड़ पड़े सर. उस आदमी का नमबर जगी है में जो तुम्हें पांच लाग रुपए देने वाला था. वाँ, सर. जेवन्ती, फोन ट्रैक करो. डड़की बहार आजाओ, आमें पदा तुम यही कही हो. अपने आप बहार आजाओ. नहीं, नहीं, लुट रूभ, जोड़ मुझे. बहुत परिशान कर लिया, अब मर. कवरामन हम लोग CID से हैं मैंने अमन को बचाने के बहुत कोशिश की शांग तूजा शांग तूजा बतो क्या हुआ सर अमन और मुझे बंदी बना कर छोपड़े में रखा था और उसके बाद हम वहां से कैसे भी बचके निकल गए सर लेकिन यह बदमाश हमारे पीछे पड़े थे और और इमनों अमन को गोली बार दी उसके बाद क्या वा उसके बाद उसके बाद अमन लोड़कता हुआ चटान से कही दूर चागे रहा और मैं जल्दी से उस चटान से निचे उतरी और फिर मैंने देखा बचाओ, कोई है, है, कोई है, बचाओ, है, कोई है, मैंने अमन को बचाने की बहुत कोशिश की सर्व पर यूदे बेरे पिछे पड़े थे इसलिए मुझे भागना पड़ा अजर तुम किसी डील के बारे में जानती आमन के बदले किसी डील के बारे में यह तुमने कोई कंसाइनमेंट वगरा के बारे में सुना ओए जब हम लोगो बंदी मना कर रखा हुआ था तब मैंने दी दील फाइनल हो गई है और मेंटी किसी ओएसी स्टूडियो में होनी है ओएसी स्टूडियो माल तो कुरा गिया ना माल दिखाओ जैसा तुम चाथे दे प्रवीन सारे के सारे उत्त अटोमेटिक अत्यार मशीन गन, ग्रेनेट, स्नाइपर लाइफल, सारे के सारे फ्रांस से इंपोर्ट करके मंगा है क्या बात है, दिल खुश हो गया, एक बात तो कहनी पड़ेगी मुझे तो ये यकीनी नहीं हो रहा है, कि इतनी सक्त चेकिंग के अंदर ये हतियार तुम हिंदुस्तान में ले आए, बहुत खुब राजीओ ये तो हमारा काम है, ये तो बंदुक देख रहे हो ना हो, जिसकी गोली पर स्पेशल डाइमंड कोड़िंग किया गया है, जो सक्त सक्त कवच को भी चीर सकती है डन, डेल पपकी बहुत पैसा हाँ, ये लो जितने में तैव अधा पूरा है गुमर जाथ काम कर गर, बहुत चाला है मजे भी, बाल रखो पैगे लिगाल, बाल निकाल पोजा कर गड़ राजीर, अमन का बोडिकाट कि अधार बोच्श है क्यों है तुमने है तुमने ये सब बताओ! क्या करूं साब? सिर्फ 60,000 रुपे वो भी महिने के आज की जमाने में क्या होता है साब इतने पैसो का? कुछ नहीं करोड़ पती था वो और इतने साल इवान दरी से नोकरी करकर कुछ नहीं मिला साब लो गया उसका बेटा हमेजा की लिए कम यह लिए आएगा वो अब है तुम्हारा मालिक था तुम्ने उसे धोका दिया इसकी बच्चे की जान बचाने के लिए तुम्हें पैसे मिलते थे पर तुम्ने? उसने उसके बेटे की रख़़ऑने नहीं की कि जान से मार डाला तुमने उसे कभी सोचा था अब तुम्हारी रखवाली कौन करेगा है हासी का फंदा हुँ यह क्या मेरे स्वागत के लिए सिर्फ एतने लोग कोई फोर्स नहीं कोई स्नाइपर नहीं कितनी बेबस है एसी एएईजी मैं या तुम सब के सामने बिलकु नहता खड़ा हूं और तुम लोग मेरा कुछ भी नहीं बिगाड सकते राइमा का है अबड़ी जल्दी में वेसी भी हम्हां वहले मेरास सामान नहीं नहीं सिर्फ यसी थी छुम में बिल ऐलो हो इन टार साम आड़ा चल्ड़ी जल्ड़ी बिल्दी मेरे को टुम मेरे हैं अबड़ी जल रहां यह वहलेख बढ़ा है अबड़ी पत्याव सब कुछ बिल्कुल वैसा ही है, जैसा तुम चाहते थे राइमा सब रगा फल मीठा होता है सिपी वो जब की बच्चों के खेलें यह केवान कि यह फिख रखेयर अलगाना राया अलगाना बच्चों के खेलें यह जे अब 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 तुम्हारी उम्रे नहीं रहे खेने कि पर्टोरी राइमा वहाँ राइमा तुम तु जानते वेसी भी एविल्यूशन पहले इंसान एक जानवर था फिर दीरे दीरे वो खड़ा वो उसे अक लाए और फिर उसे अविश्कार किया पहिये का चक्का टायर और आज आज उस टायर के विज़ा से दुनिया कहा के कहा पौँचके है एन्हा सर यह कटोरी मेरे निशाने पर निशान लगाओ किया सर नहीं अभी नहीं यहाँ असमा स्टायर का है ठुंडो सर राइमा राइमा संबल के सर इसकी आलद तो बहुत कराब है एंब्यूलिस बलाते हूं सर यह कटोरी तो वागे हमसे दो कदम आगे निकला हाँ मगर कब तक और कहां तक आगे निकलेगा पता तो हम लगाई लेंगे अगर जीत तो हमारी ही होगी खर िडिन प्रिक फिर लगाई भुल पॉल प्रिक抗जाल प्रिक épूड तो हमार constitution रडिक इसर दो रडिक चष्काल झाल झाल